Hey what's up guys, Anuj here and welcome to DSA-One course। और आज की इस वीडियो के अंदर हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं which is rain water trapping problem. और बहुत ही एक कॉमन प्रॉब्लम है ये, बहुत बार पूछी जा चुकी है ये, लेकिन बहुत ही ज़्यादा एक अच्छा कंसेप्ट इसके अंदर यूज हो रहा है, वो है हमारा array pre processing. Pre processing के बारे में यहाँ पर समझ रहे होंगे। प्री प्रोसेसिंग हमने एक बार ऑलरेडी देख भी लिया है, वैसे बाय एंड सेल स्टॉक के अंदर हम देख रहे थे तो हमने एक तरीका एक बार सोचा था विच इज़ प्री प्रोसेसिंग, और वैसे ही कुछ यहाँ पर भी हम कर रहे होंगे। प्रॉब्लम जरा समझ लेते हैं, प्रॉब्लम क्या है। Rainwater trapping problem है। इसके अंदर होता क्या है कि आपको मल्टीपल बिल्डिंग्स दे रखी हैं, बिल्डिंग्स कह लो या ब्लॉक्स कह लो, कुछ भी कह लो, उनकी हाइट्स दे रखी है आपको, ठीक है। तो अलग अलग इंडेक्स पे आपको हाइट दे रखी है। सपोज को यहाँ पर थ्री हाइट है, यहाँ वन हाइट है, यहाँ पर टू हाइट है, यहाँ पर फोर हाइट है, जीरो हाइट है, राइट। ऐसे करके आपको ब्लॉक्स की हाइट दे रखी है। और ये एक के बाद एक के बाद एक खड़े हैं, ज़मीन पे खड़े हैं, सपोज करो एक टू डी प्लेन में खड़े हैं ये, और आपको ऊपर से पानी डालना है, ठीक है। रेन वाटर, बारिश हो रही है, ऊपर से पानी डालना है, ठीक है। तो रेन वाटर यहाँ पे कुछ कुछ ट्रैप हो जाएगा जब बारिश खत्म हो जाएगी तो, ठीक है, पानी कुछ कुछ जमा हो जाएगा यहाँ पे। आपको बताना है कि पानी कितना जमा हो जाएगा, ठीक है, कितना रेन वाटर यहाँ पर ट्रैप हो रहा है। तो rainwater trapping यहाँ से नाम से समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ देख रहे हो, यहाँ पर पानी जमा हो जाएगा इतने एरिया में, राइट। इसके बाहर तो जमा नहीं होगा क्योंकि यहाँ से तो पानी फैल जाएगा, है ना। इसके ऊपर जमा नहीं होगा, ये ऊपर कुछ पानी जमा नहीं होगा, यहाँ पर तो पानी फैल जाएगा। पानी हमेशा बस जहाँ जगह मिलेगी वहीं जमा होगा, ठीक है। यहाँ पर एक ब्लॉक है, लेकिन इस एक ब्लॉक के ऊपर पानी है, यहाँ पर भी पानी भरा हुआ है और पानी यहाँ से भी फैल जाएगा, राइट। यहाँ कोई पानी नहीं जमा, तो पानी इतने एरिया में जमा है जो मैंने रेड रेड मार्क किया हुआ है। तो आपको बताना है कि कितना पानी यहाँ पर जमा है। तो आपको बेसिकली ब्लॉक्स में या फिर यूनिट्स में ही बताना आंसर भी। तो जैसे कि यहाँ पर one two three, three blocks यहाँ पर जमा है, और यहाँ कितना जमा है, one two three four five, five यहाँ पर जमा है, तो फाइव प्लस थ्री हमारा आता है एट। तो टोटल हमारा एट है, एट यूनिट्स इसके अंदर पानी ट्रैप हो जाएगा। तो आपको ये एट बताना है कैसे आएगा, ठीक है। तो एक काफ़ी यूनिक टाइप की प्रॉब्लम है ये, काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है, जरा सॉल्व करने का ट्राई करो। प्री प्रोसेसिंग का आपको मैंने एक हिंट दे दिया कि प्री प्रोसेसिंग यहाँ पर लगेगी, मतलब आपको एरे को, इसके एरे को आपको प्री प्रोसेस करके आपने एक ऑक्सिलरी एरे के अंदर कहीं ना कहीं स्टोर करना पड़ेगा, ठीक है। तो एक काफ़ी बड़ा हिंट आपको यहाँ पर मिल चुका है। आप जरा से सॉल्व करने का ट्राई करो, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोगों ने सोचा होगा तो आप लोगों ने सबसे पहले एक चीज़ देखी होगी, यहाँ पर पानी कहाँ जमा हो रहा है, ठीक है। हर अगर इंडेक्स पर जाएं हम, किसी भी इंडेक्स पे आके देखो, पानी तभी जमा होगा उस इंडेक्स पर जब उससे पहले वाला और उसके बाद कोई ना कोई ब्लॉक उससे ऊंचा हो, राइट। पानी तभी जमा हो सकता है। क्या इस जगह पर पानी जमा हो सकता है? यहाँ पानी जमा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इससे पहले कोई इससे बड़ा ब्लॉक है ही नहीं। इसके बाद तो है ये वाला ब्लॉक इससे बड़ा, बट इससे पहले कोई ब्लॉक ही नहीं है, कोई हाइट ही नहीं है, कोई बिल्डिंग ही नहीं है जो इससे बड़ी है। तो इस, इस इंडेक्स पर कोई पानी यहाँ पर जमा नहीं हो सकता है। आप हर चीज़ के लिए ट्राई कर सकते हो इसे। जैसे यहाँ पर पानी क्यों जमा हो रहा है? क्योंकि इससे पहले कभी ना कभी लेफ्ट में कहीं ना कहीं इससे पहले आ, इससे ऊंची एक इमारत होगी और इससे राइट साइड में भी इससे ऊंची कोई इमारत होगी, इसीलिए यहाँ पर पानी जमा हो रहा है। आप कहीं भी चेक कर सकते हो, यहाँ पर पानी क्यों नहीं जमा हो रहा? क्योंकि इससे ना तो लेफ्ट में कोई इससे बड़ी बिल्डिंग है, ना इससे राइट में कोई बड़ी बिल्डिंग है। यहाँ पानी क्यों नहीं जमा हो रहा? क्योंकि इससे लेफ्ट में तो इससे बड़ी बिल्डिंग है, बट राइट में कोई बड़ी बिल्डिंग नहीं है। सेम यहाँ पर भी पानी जमा नहीं हो रहा क्योंकि राइट में कोई बड़ी बिल्डिंग नहीं है। तो एक चीज़ तुम्हें पता चल चुकी है कि अगर हमें पता लगाना कि पानी कहाँ कहाँ जमा हो रहा है, तो हमें बस ये देखना है कि इससे जस्ट लेफ्ट में, मतलब इससे जस्ट लेफ्ट में नहीं, इससे पूरे के पूरे लेफ्ट में इससे बड़ी बिल्डिंग है कि नहीं है और इसके पूरे राइट में कोई ना कोई बड़ी बिल्डिंग होनी चाहिए। तो ये हमें पता चल चुका है। अब हमें पता लगाना है कि हर इंडेक्स पे पानी कितना कितना जमा हो रहा है, तो उसको पता लगाने का फॉर्मूला क्या हो सकता है, जरा वो सोचो आप, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात आ जाएगी हमारी वो प्री प्रोसेसिंग की। कैसे, मैं क्या करूंगा, हर एलिमेंट के लिए चेक करूंगा कि उससे लेफ्ट में उससे बड़ी इमारत कौन सी है, ठीक है। तो मैं एक ऑक्सिलरी एरे बनाता हूँ, या फिर उसे मैं कहूँगा लेफ्ट, ठीक है, एक लेफ्ट एरे बना लूंगा। वो बताया कि इससे लेफ्ट में, इस किसी भी इंडेक्स से लेफ्ट में उससे बड़ी मैक्सिमम हाइट कौन सी है, ठीक है, किस इमारत की है। तो इससे पहले कोई भी बड़ी इमारत नहीं है, इससे पहले जो है वो यही इसकी हाइट है थ्री, तो ये थ्री हो जाएगा। अब इससे पहले इन दोनों में मैक्सिमम देखते हैं क्या है, तो थ्री और वन में ऑब्वियसली थ्री बड़ा है, तो इससे पहले भी है एक बिल्डिंग जिसकी हाइट है थ्री, तो यहाँ हो जाएगा वो थ्री। देन यहाँ पे आएंगे और टू और थ्री में से बड़ा कौन सा, तो थ्री बड़ा है, तो हाँ इससे पहले भी एक थ्री हाइट की बिल्डिंग है। अब यहाँ पर आएंगे फोर और थ्री में से क्या बड़ा है, तो फोर ही बड़ा है, तो यहाँ पर जाएगा फोर। देन जीरो और फोर में क्या बड़ा है, तो फोर बड़ा है, तो फोर, मतलब इससे पहले एक बिल्डिंग है जिसकी हाइट है फोर, राइट। अब इससे वन और फोर में क्या बड़ा है, तो फोर ही बड़ा है, थ्री और फोर में भी फोर बड़ा है और टू और फोर के अंदर भी फोर ही बड़ा है। तो ये हमने एक लेफ्ट एरे बना लिया है। सिमिलरली एक एरे बनाएंगे राइट साइड के लिए भी, क्योंकि हमें दोनों साइड चेक करना है, राइट। तो अब राइट साइड के लिए एक एरे बनाते हैं, तो इस वाले एरे का नाम मैं देता हूँ राइट, और इसको राइट साइड से फिल करना स्टार्ट करेंगे। तो अभी हम देखेंगे कि यहाँ पर आ, सबसे बड़ा इससे राइट में कौन सा है, तो इस सबसे बड़ा यही है, टू वाला ही है, तो यहाँ जाएगा टू। अब टू और थ्री में से बड़ा कौन सा है, इसकी हाइट है थ्री, और थ्री और टू में से सबसे बड़ी राइट साइड में हाइट किसकी है, तो थ्री की बड़ी है, तो यहाँ पे जाएगा थ्री। अब यहाँ पर आएगा वन और थ्री में से बड़ा कौन सा है, तो ऑब्वियसली थ्री बड़ा है, तो इसके राइट साइड में एक बिल्डिंग है जिसकी हाइट है थ्री, ठीक है। अब यहाँ पे आएंगे जीरो और थ्री में से बड़ा कौन सा है, तो थ्री बड़ा है। तो बेसिकली हर इंडेक्स पर जो भी वैल्यू है वो बता रही है कि इससे राइट साइड में, क्योंकि इस एरे का नाम है राइट, तो इस राइट साइड में हाइट सबसे मैक्सिमम कौन सी है, कौन सी बिल्डिंग है जो इससे बड़ी है और मैक्सिमम है। अब यहाँ पर आएंगे तो फोर और थ्री में से बड़ा कौन सा है, तो फोर ही बड़ा है, और टू और फोर में बड़ा कौन सा है, तो फोर बड़ा है, then again four, then again four, ठीक है। तो हमने दो एरे बना लिए यहाँ पर, लेफ्ट और राइट। ये एरे इस एरे के अलग हैं, ठीक है। ये हमने दो एरे एक्स्ट्रा और बनाए हैं, ओ एन स्पेस हम यहाँ पर यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने ये बना लिया। अब हमारा काम है ये बताना हर इंडेक्स पर जाके कि यहाँ पर कितना पानी ट्रैप हो सकता है। तो अब यहाँ पर हम एक फॉर्मूला लगाएंगे और वो फॉर्मूला क्या होगा बेसिकली, वो ये होगा कि किसी भी इंडेक्स पे, मतलब किसी भी पोजीशन पे हम चेक करेंगे क्या इससे लेफ्ट में और इससे राइट में जो मैक्सिमम हाइट है बिल्डिंग की, उनमें से जो छोटी हाइट होगी उतना ही पानी जमा हो सकता है। कैसे? जैसे आप यहाँ पर आओ इस जगह पे, आप यहाँ पर देख रहे हो इससे लेफ्ट में जो हाइट है मैक्सिमम वो है थ्री और राइट में जो आ रही है हाइट वो है फोर, ठीक है। ये थ्री वाली बिल्डिंग है और ये वाली बिल्डिंग है फोर वाली जो इसके राइट साइड में है। इन दोनों में से जो छोटा होगा पानी उतना ही जमा हो सकता है इस पोजीशन पर, राइट। तो फोर और थ्री में से जो छोटा है, थ्री छोटा है, तो इतना ही पानी जमा हो सकता है। हमें दिख भी रहा है फोर पानी जमा नहीं हो सकता, क्योंकि फोर अगर पानी होगा तो यहाँ से वो पानी फैल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से तो कोई पानी जमा नहीं हो सकता। तो फोर और थ्री में से जो छोटा है वही पानी जमा हो सकता है। तो ये हमें बताएगा फोर और थ्री में से जो छोटा है वो है थ्री।
तो इतना पानी जमा हो सकता है, लेकिन नीचे एक बिल्डिंग भी है, ठीक है, ये वाली बिल्डिंग भी है, तो इतना पानी यहाँ जमा नहीं होगा, जितना ये बिल्डिंग है, जितनी इस बिल्डिंग की हाइट है, उतना वहाँ पर पानी नहीं होगा। तो फॉर्मूला हमें मिल चुका है, वो ये है कि राइट और लेफ्ट में से जो भी छोटा है उसको पकड़ो और उसमें से बिल्डिंग की हाइट जो है वो जो कि वन है उसको माइनस कर दो। ये बता देगा हमें कि किसी भी इंडेक्स पे कितना पानी, कितना ब्लॉक और कितना यूनिट पानी जमा हो रहा है। तो फॉर्मूला बेसिकली क्या बन रहा है, अगर हम फॉर्मूला देखें तो फॉर्मूला किसी भी इंडेक्स पे, ठीक है, किसी भी इंडेक्स आई पे क्या है, वो है मैथ डॉट मिन, ठीक है, minimum of left of I and right of I minus जो हाइट है, ठीक है, ए बोल लो या फिर हाइट बोल लो। तो किसी भी इंडेक्स आई के लिए फॉर्मूला बन रहा है कि लेफ्ट और राइट साइड में से जो भी मिनिमम होगा वो लो और उसमें से माइनस कर दो इस बिल्डिंग की हाइट और उतना ही पानी वहां पर जमा होगा। जैसे यहाँ पर देख लेते हैं तो फोर और थ्री आ रहा है, जैसे इस वाले के साथ स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए आ रहा है थ्री और फोर, राइट। थ्री और फोर में से छोटा कौन सा है, थ्री छोटा है। अब थ्री में से थ्री माइनस कर देंगे तो जीरो आ गया, तो मतलब यहाँ पानी जमा नहीं हो रहा, ठीक है, पानी सारा सारा फैल रहा है, तो यहाँ पानी जमा हो रहा है जीरो, ठीक है, यहाँ पानी जमा हो रहा है जीरो। यहाँ आते हैं फोर और थ्री, छोटा कौन सा है, थ्री छोटा है, थ्री में से हाइट कर माइनस करते हैं वन, तो three minus one which is two, तो इस जगह पानी जमा हो रहा है टू। यहाँ आते हैं, यहाँ देखते हैं तो फोर और थ्री में से छोटा कौन सा है, थ्री छोटा है, थ्री माइनस हाइट टू, तो three minus two which is one, तो यहाँ सिर्फ पानी वन जमा हो रहा है, देख रहे हो, वन, वन ब्लॉक पानी जमा हो रहा है यहाँ पर। फोर और फोर में से छोटा कौन सा, फोर ही छोटा, फोर माइनस फोर जीरो, तो यहाँ पर जीरो आएगा। अगर यहाँ पर फोर और थ्री में छोटा कौन सा, थ्री छोटा है, three minus zero which is three, तो यहाँ पर थ्री ब्लॉक्स ऑफ पानी जमा हो रहा है, देख रहे हो, एक ब्लॉक, दो ब्लॉक, तीन ब्लॉक। अब इस जगह पे देखते हैं कितना ब्लॉक पानी जमा हो रहा है, तो फोर और थ्री में से छोटा कौन सा, थ्री छोटा है, three minus one which is two, तो यहाँ टू ब्लॉक्स जमा हो रहा है, एक ये ब्लॉक, एक ये ब्लॉक। यहाँ देखते हैं फोर और थ्री में छोटा कौन सा, थ्री छोटा, three minus three which is zero, four और टू में छोटा कौन सा, टू छोटा, two minus two which is zero. तो आप, आप इन नंबर्स को जोड़ लोगे, two plus three which is five, five plus one which is six, six plus two which is eight. तो यहाँ पर हमारा आ गया कि एट ब्लॉक्स ऑफ वाटर यहाँ पर जमा हो रहा है। तो बहुत ही सिंपल आपको ये दिख रहा होगा, बहुत ही सिंपल सा कोड रहने वाला है। तो मैं इसे कोड भी कर लेता हूँ, उसके बाद आप लोग और अच्छे समझ में आएगा। वैसे बहुत ही सिंपल सा कोड रहने वाला है, आप लोगों को दिख भी रहा होगा। दो ऑक्सिलरी एरे बन रहे हैं यहाँ पर, एक लेफ्ट एक राइट, और उसके बाद हम इसे इन दोनों की हेल्प से सॉल्व कर पा रहे हैं। ये हमारा फॉर्मूला लग रहा है। तो बहुत ही एक सिंपल सा कोड रहने वाला है, आप लोग खुद भी ट्राई कर सकते हो, बाकी मैं तो कर ही रहा हूँ। ठीक है, मैंने कोड कर दिया इसे, काफ़ी बड़ा सा कोड यहाँ पर बन गया ये। एक्चुअली नीचे जगह नहीं थी तो मैंने आगे कोड कर दिया, इसके बाद वाली लाइन है सारी सारी यहाँ लिखी है मैंने। तो सेम वही लॉजिक जो मैंने आपको बताया था, सेम यही वही लॉजिक यहाँ पर लिख दिया मैंने। पहले एक एरे हमें मिल रहा है, ये एरे है जिस जो आपको हाइट रिप्रेजेंट कर रहा है बेसिकली ब्लॉक्स की। ये एन है जो कि एरे की लेंथ है। दो एरे बनाए मैंने, एक लेफ्ट और एक राइट एरे बनाया, दोनों को सेम लेंथ के साथ हमने इनिशियलाइज कर दिया। देन लेफ्ट जीरो होगा, ए जीरो, ठीक है, जो सबसे पहली पोजीशन होगी लेफ्ट वाले की वो हमने ए जीरो ही मान लिया। और इस तरीके से मैंने लेफ्ट वाला एरे फिल किया है। तो लेफ्ट आई बेसिकली किसी पोजीशन पर जो लेफ्ट वाली इंडेक्स होगी वो बताएगी लेफ्ट आई माइनस वन मतलब जस्ट पिछला और करंट एलिमेंट में से जो भी मैक्सिमम होगा वो वहां पे आ जाएगा। सिमिलरली हमने राइट वाला एरे फिल किया, right N minus one equals to A N minus one, मतलब लास्ट वाली जो पोजीशन होगी राइट के अंदर वो वही होगी एलिमेंट की पोजीशन के बराबर।
और पीछे से आगे इस साइड चल रहे हैं हम एरे में, ठीक है। तो I equals to N minus two से लेकर चल रहे हैं, कब तक, जब तक I greater than equal to zero नहीं आता। तो राइट आई बेसिकली होगा math dot max of right I plus one, मतलब जस्ट अगले वाले एलिमेंट और करंट एलिमेंट में से जो भी मैक्सिमम होगा वो हमने राइट आई के अंदर डाल दिया। तो हमारा लेफ्ट और राइट एरे दोनों दोनों फिल हो चुके हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे, हमने एक वेरिएबल बना लिया आंसर, जिसके अंदर हमारा फाइनल आंसर आ रहा होगा, और उसको मैंने वही जो फॉर्मूला मैंने आपको बताया था हर इंडेक्स के लिए, उसी इंडेक्स के वाले फॉर्मूले के हिसाब से फिल किया है। तो बेसिकली आई से जीरो से लेकर एन तक चल रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, मैथ डॉट मिन ऑफ किसी भी इंडेक्स पे अगर हमें बताना है कि इस इंडेक्स पे कितना ब्लॉक ऑफ वाटर जमा हो रखा है, उसके लिए हमें लेफ्ट ऑफ आई और राइट ऑफ आई का मिनिमम निकालना है। तो वो हमने निकाला और उसमें से माइनस कर देना है ए आई, मतलब हाइट माइनस कर देनी है, और जो भी रिजल्ट आएगा उसको आंसर में प्लस कर देना है और फाइनली वही आंसर रिटर्न कर देना है और हमारा यहाँ पर काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये बड़ा सा कोड है लेकिन बहुत ही सिंपल कोड है, आप लोगों को दिख भी रहा होगा, ठीक है। दो मिनट में आप इसे कोड कर सकते हो इजीली। तो इसी के साथ ही ये वाली जो इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम थी ये खत्म हो जाती है। इसके साथ हमारे एरे के अंदर काफ़ी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। इसके बाद हम एरेज के अंदर सॉर्टिंग के अंदर मूव कर रहे होंगे। तो आई होप आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई होगी, और ये वाली वीडियो अगर पसंद आई, ये वाली प्रॉब्लम आपको अच्छी लगी तो इसको लाइक कर देना वीडियो को और चैनल को देना सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye.